नमस्कार, Real life recipe में आपका स्वागत है। आज हम बनाएँगे Til mava ki barfi. सर्दियों में तिल की बर्फ़ी हमारे लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है। आप तिल का लड्डू भी बना सकते हैं या फिर बर्फ़ी भी बना सकते हैं। बहुत आसानी से और मिनटों में बनकर तैयार हो जाता है। खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है। सर्दियों में तिल के लड्डू या बर्फ़ी बहुत ही फ़ायदेमंद है। तो चलिए बनाते हैं। इसे बनाने के लिए मैंने लिया है ढाई सौ ग्राम तिल। ये मैंने रेड वाला तिल लिया है। आप कोई भी तिल ले सकते हैं। चलिए अब गैस को ऑन करेंगे, कढ़ाई गरम करेंगे और तिल को भून लेते हैं। मीडियम फ्लेम पर तिल को हम भून लेंगे। तिल जब चटकने लगे तो समझ लीजिए कि तिल हमारा भुन चुका है और इससे सुंधी सुंधी खुशबू भी आने लगेगी। तिल भूनते समय उससे तेल रिलीज होता है क्योंकि इसमें उसका तेल होता है। जब तिल अच्छे तरह चटक जाए तब हम गैस के फ्लेम को बंद कर देंगे और उसे अलग बर्तन में निकाल करके रखेंगे। सेम प्रोसेस करते हुए जो भी बचा हुआ तिल है उसे भी हम भून लेंगे। इसे भी हम चटकने तक भून लेंगे। तिल को मैंने भून लिया है। अब हम इसे एक प्लेट में ठंडा होने के लिए रखेंगे। कुछ देर बाद जब ये ठंडा हो जाए तब हम इसे मिक्सी जार में दरदरा पीस लेंगे। ये देखिए मैंने इसे दरदरा पीस लिया है। इसे हमें बारीक नहीं पीसना है और मिक्सी को जब हम चलाएंगे तो रुक रुक के चलाएंगे, नहीं तो फिर इससे तेल रिलीज हो जाएगा और ये अच्छे से नहीं पीसेगा। यहाँ पर मैंने लिया है ढाई सौ ग्राम खोया। खोया की जगह आप मावा भी ले सकते हैं। मैंने इसी कप से तिल को नापा था। अब हम इसी कप से चीनी लेंगे। यहाँ पर हम दो कप चीनी लेंगे। मैं दो कप से थोड़ा सा कम चीनी इसमें डाल रही हूँ क्योंकि मेरे पास जो खोया है उसमें चीनी मिला हुआ है। बाज़ार से अगर आप खोया ले रहे हैं तो फिर आप दो कप चीनी डालें। अब हम एक कढ़ाई में लेंगे एक कप पानी। इसमें हम डालेंगे चीनी और इसका हम दो तार की चाशनी बनाएंगे। अब हम चीनी को मेल्ट होने तक बराबर चलाते हुए इसे पका लेंगे। बाज़ार से जो हम खोया खरीद कर लाते हैं उसमें चीनी नहीं होता है, इसलिए आप इसमें दो कप चीनी डालें। मैंने घर में बनाया हुआ खोया लिया है, इसलिए मैं दो कप से थोड़ा सा कम चीनी ली हूँ। चीनी हमारा अच्छे से मेल्ट हो गया है। अब हम इसे बराबर चलाते हुए दो तार की चाशनी बनाएंगे। आप देख सकते हैं चाशनी में उबाल आना शुरू हो गया है। चाशनी में अच्छा उबाल आ गया है। इसे हम मीडियम फ्लेम पे तार बनने तक चाशनी बनाएंगे। ये देखिए अभी इसमें कोई भी तार नहीं बन रहे हैं, इसलिए इसे हम पाँच से सात मिनट और पका लेंगे। पाँच मिनट पकाने के बाद फिर से चेक कर लेते हैं। इस तरीके से हम चेक करेंगे। अगर आपको चिपचिपा लग रहा है या फिर उंगलियों के बीच तार बन रहे हैं तो समझिए कि चाशनी हमारा बनकर तैयार हो गया है। इसे अभी हम दो मिनट और पकाएंगे।
दो मिनट पकाने के बाद चाशनी हमारा बिल्कुल तैयार हो गया है। इसमें दो तार बनने लगे हैं। अब हम इसमें पिसा हुआ तिल जो है उसे डालेंगे और अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। गैस का फ्लेम मीडियम पर रखेंगे। तिल हमारा चाशनी में अच्छी तरह से मिक्स हो गया है। अब हम इसमें डालेंगे कटा हुआ ड्राई फ्रूट्स। ड्राई फ्रूट्स आप अपने पसंद से ले सकते हैं। मैंने इसमें काजू, बादाम और पिस्ता डाला है। आप अपने पसंद से कोई भी ड्राई फ्रूट ले सकते हैं। गैस के फ्लेम को बंद करेंगे और इसमें डालेंगे खोया या मावा। मैंने यहाँ 200 ग्राम घर का बना हुआ खोया लिया है। आप चाहे तो इसे बिना खोया या मावा के भी बना सकते हैं। खोए को हम तिल वाली चाशनी के अंदर अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। खोया अच्छी तरह मिक्स हो गया है। अब हम एक थाली को घी से अच्छी तरह से ग्रीस कर लेंगे। आप इस तरीके से थाली को पहले से तैयार करके रख लें। अब हम थाली में इस बैटर को ट्रांसफ़र कर लेंगे। अब हम इसे किसी स्पैचुला या फिर चम्मच की सहायता से अच्छी तरह से फैला लेंगे। इसे हम प्रेस करते हुए फैलाएँगे। अब हम हाथों में पानी लगाकर चिकना कर लेंगे और इसे हाथों से प्रेस करते हुए फैला लेंगे। अच्छी तरह से प्रेस करते हुए फैलाने के बाद हम इसे 10 से 15 मिनट के लिए ठंडा होने के लिए रखेंगे। 15 मिनट बाद आप देख सकते हैं अच्छी तरह जम गया है। अब हम इसे काट करके बर्फ़ी का शेप देंगे। इसे हम चाकू की सहायता से या फिर पिज़्ज़ा कटर की सहायता से काट करके बर्फ़ी का शेप देंगे। आप इसे अपने मनपसंद के आकार में काट सकते हैं। तो है नहीं इसे बनाना आसान, खाने में भी ये बहुत अच्छा लगता है और सर्दियों में तो ये बहुत ही फ़ायदेमंद है। सर्दी के सीज़न में गुड़, चीनी या फिर तिल का बना हुआ
बर्फ़ी या लड्डू बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। तो लीजिए बनकर तैयार हो गया तिल और मावा की बर्फ़ी। सर्दियों में आप इसे जब मन हो तब बना करके खाइए, बहुत ही फ़ायदेमंद है ये।
लड्डू या फिर बर्फ़ी बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। मैंने इसे बर्फ़ी के आकार में काट लिया है। ये देखिए हमारा बर्फ़ी कितना अच्छा बनकर तैयार हुआ है। बहुत ही आसानी से ये बनकर तैयार हो गया। ये देखिए, तो लीजिए बनकर तैयार हो गया तिल और मावे की बर्फ़ी। सर्दियों में जब मन हो तब आप इसे बना करके खा सकते हैं। वीडियो थोड़ा भी हेल्पफुल लगा हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और कमेंट्स करें और हाँ, बेल आइकन ज़रूर से प्रेस करें जिससे कि आगे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन भी आपको सबसे पहले मिले। अब मिलते हैं अगले वीडियो में नए रेसिपी के साथ।